अस्सलाम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। आज हम काउंटडाउन थ्री कर रहे हैं स्टूडेंट्स, ठीक है? इसका चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट किया है। एक्सरसाइज थ्री ए है। जैसे कि आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आपको फिलिंग दी ब्लैंक्स दिए गए हैं। ये जैसे आप देखें, the fraction of the shaded part is seven point seven over twenty. Shaded part means that जो ये कलर हुए हैं, अगर आप इसको गौर से देखें तो ये टोटल ट्वेंटी है और सेवन कलर्स हुए हुए हैं, तो सेवन बाय ट्वेंटी आ जाएगा। Write the missing denominator is one by nine is equal to three by twenty. Three by twenty seven इसलिए आया स्टूडेंट्स क्योंकि थ्री वन ज़र थ्री एंड नाइन थ्री ज़र ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अगर आप इसको डिडक्ट करते हैं थ्री वन ज़र थ्री, थ्री नाइन ज़र ट्वेंटी सेवन, तो आपके पास वन बाय नाइन आ जाएगा। ये इस तरह से कंप्लीट किया हुआ है। अब आपको जो मैंने गाइड करना है प्रॉपर, इम्प्रॉपर और लाइक एंड अनलाइक फ्रैक्शंस के बारे में, तो आप ज़रा ये गौर से देखें। एक्सरसाइज थ्री है, पेज नंबर वन थर्टी। हमारे पास सबसे पहले आ जाता है लाइक और आ जाता है हमारे पास unlike. Like fractions, unlike fractions. Like fractions के अंदर स्टूडेंट्स हमारे पास आ जाता है कि दोनों डिजिट्स, यानी जैसा सेवन बाय नाइन है तो एट बाय नाइन, यानी इसके डिनोमिनेटर्स जो नीचे वाली वैल्यूज़ हैं सेम है, तो इट्स लाइक फ्रैक्शन, इसको हम लाइक फ्रैक्शन कहेंगे। ठीक हो गया स्टूडेंट्स। फॉर एग्जांपल हमारे पास सेवन बाय नाइन है और सिक्स बाय थ्री है, तो ये हमारे पास आ जाता है अनलाइक फ्रैक्शंस। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से आपने इसको करना है। लेट सी, सी पार्ट अगर आप देखें यहाँ पे तो सेवनटीन बाय फाइव है, ठीक है। अब इसके बारे में मैं आपको गाइड करूँगी प्रॉपर और इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस क्या होते हैं। प्रॉपर और इम्प्रॉपर, ज़रा गौर से सुनिएगा स्टूडेंट्स। प्रॉपर फ्रैक्शन के अंदर ये प्रॉपर है, प्रॉपर फ्रैक्शन के अंदर ऊपर वाली वैल्यू स्मॉल होती है और नीचे वाली वैल्यू बिग होती है, इसको कहते हैं प्रॉपर। और इम्प्रॉपर के अंदर उल्ट होता है, इससे ऊपर वाली वैल्यू बिग होती है और नीचे वाली वैल्यू स्मॉल होती है, इसको हम कहते हैं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। यहाँ पे भी अगर आप देखें तो आपके पास ये आंसर है seventeen by five is an improper fraction, three by five is smaller than nine by five, fourteen by thirteen greater than three by thirteen. ठीक है, ये आपने करना है और ट्रू फॉल्स आपने खुद से करना है और कमेंट में मुझे बताने भी हैं कि आपने किस तरह से सॉल्व किया, और कोई इशू हो तो आप स्टूडेंट्स मुझे कमेंट पे ज़रूर पूछा करें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।